और वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Khan study dot com पे। आज के इस वीडियोस में हम रेलवे भर्ती बोर्ड में पूछे गए सवाल का भारतीय इतिहास का part-4 करने वाले हैं। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके सभी एग्जाम के लिए, ये सिर्फ रेलवे के लिए नहीं है। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। आज के इस वीडियो में कुल 10 सवाल पूछे जाएंगे, काफ़ी कम समय लगेगा, तो वीडियो में बने रहिएगा। और आपकी कितने 10 में से 10 कितने नंबर आते हैं आप हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला सवाल। हमारा पहला सवाल है, कपिल वस्तु संबंधित है किससे? आपके पास चार ऑप्शन है, गांधी से, महावीर स्वामी से, कृष्ण से या फिर बुद्ध से। अगर आपने जवाब दिया है option number D Gautam Buddha, तो बिल्कुल सही जवाब है आपका, कपिल वस्तु संबंधित है बुद्ध से। हमारा अगला सवाल है, चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? आपके पास चार ऑप्शन है, समुद्रगुप्त, विष्णुगुप्त, श्रीगुप्त या फिर इनमें से कोई नहीं। अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं, तो आपका जवाब बिल्कुल सही है, क्योंकि चाणक्य जो है वो चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री था। ठीक है, चलिए हमारा अगला सवाल है, अशोक किस वंश से संबंधित है? आपके पास ऑप्शन है मुगल वंश, गुप्त वंश, मौर्य वंश या इनमें से कोई नहीं। अगर आपने सुना है option number C, option number C आपने चुना है मौर्य वंश, तो बिल्कुल सही जवाब है, अशोक जो है वो मौर्य वंश से संबंधित है। हमारा अगला सवाल है कि ब्राह्मी लिपि को किसने स्पष्ट किया था? अगर आपने चुना है option number B James Prinsep, तो बिल्कुल सही जवाब है आपका, ब्राह्मी लिपि को जेम्स प्रिंसेप ने ही स्पष्ट किया था। हमारा अगला सवाल है कि अशोक ने इन सभी में से कौन सा धर्म अपनाया था? अगर आपका जवाब है ऑप्शन नंबर ए बौद्ध धर्म, तो बिल्कुल सही जवाब है आपका। चलिए अगला सवाल है हमारा कि सम्राट अशोक का कलिंग युद्ध के प्रभाव को निम्न में से देखा जा सकता है, बताइए। इस सवाल का जवाब दीजिएगा कि सम्राट अशोक को कलिंग युद्ध के प्रभाव निम्न पर देखा जा सकता है। अगर आपका जवाब है ऑप्शन नंबर बी चट्टान आलेख, तो बिल्कुल सही जवाब है आपका। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं हम। किस स्थान के निकट प्रसिद्ध कलिंग युद्ध लड़ा गया था? अगर आपका जवाब है ऑप्शन नंबर बी धौली, तो बिल्कुल सही जवाब है आपका। धौली वह स्थान है जहां पर प्रसिद्ध कलिंग युद्ध लड़ा गया था। हमारा आठवां सवाल है कि सारनाथ का लायन कैपिटल किस शासक से संबंधित है? अगर आपका जवाब है ऑप्शन नंबर बी अशोक, तो बिल्कुल सही जवाब है। सारनाथ का जो लायन कैपिटल है वो अशोक से संबंधित है। हमारा अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन हुआ था?
अगर आपका जवाब है ऑप्शन नंबर डी बिंदुसार, तो बिल्कुल सही जवाब है आपका। अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? बिंदुसार। देखिए दोस्तों, इसे याद रखने के लिए आप एक छोटा सा ट्रिक याद रख सकते हैं कि अशोक का उत्तराधिकारी बिंदुसार है। आप इसमें कभी भी कंफ्यूजन में नहीं पड़िएगा। आपको याद रखना है कि जो अशोक था ना, अशोक वो एक बिंदी लगाया करता था। क्या लगाया करता था? बिंदी लगाया करता था। बस आपसे ये याद रखना है, अशोक जो था वो एक बिंदी लगाया करता था और बिंदी से ही उसका बिंदुसार हुआ। ठीक है, चलिए हमारा अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्राचीनतम स्मृति है? बिल्कुल इजी सवाल है। अगर आपका जवाब है ऑप्शन नंबर बी मनुस्मृति, तो बिल्कुल सही जवाब है आपका। तो दोस्तों ये था आज का दस सवाल। आपने दस में से दस कितना लाया कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।